आज की डिफेंस सेक्टर की बड़ी खबर की बात करें तो आज की खबर निकलकर सामने आ रही है डीआरडीओ के सीनियर साइंटिस्ट की तरफ से, जिन्होंने पाकिस्तानी महिला एजेंट के साथ इंटीमेट रिलेशन स्थापित करने के चक्कर में भारत के मिसाइल्स, UAV और रोबोटिक्स प्रोग्राम के सेंसिटिव डेटा को लीक कर दिया है। दरअसल 3 मई 2023 को पुणे स्थित डीआरडीओ लैब के डायरेक्टर प्रदीप कुरुलकर को पाकिस्तान महिला एजेंट को भारत के मिसाइलों की खुफिया जानकारी लीक करने के आरोप में गिरफ्तार कर लिया गया था। इसी केस को लेकर एटीएस ने 30 जून को स्पेशल कोर्ट में अठारह पन्नों की चार्जशीट पेश की है। इस चार्जशीट में यह बताया गया है कि डीआरडीओ के साइंटिस्ट प्रदीप कुरुलकर को पाकिस्तान की एक खुफिया महिला एजेंट के द्वारा हनी ट्रैप किया गया था। पाकिस्तानी एजेंट ने प्रदीप कुरुलकर से जुड़ने के लिए अलग अलग नामों से कई फर्जी आईडी बनाए थे। इनमें से दो आईडी जिनका यूज हनी ट्रैप के लिए किया गया था, वह जारा दासगुप्ता और जूही अरोड़ा के नाम से बने थे। प्रदीप कुरुलकर से बातचीत करने के लिए मैसेजिंग ऐप्स पर जो दो आईडी बनाए गए थे, वे दोनों ID plus four four London code वाले दो अलग अलग फोन से जुड़े हुए हैं। प्रदीप कुरुलकर का ज्यादातर बातचीत जारा दासगुप्ता वाले आईडी से होता था। इस चार्जशीट में यह भी बताया गया कि प्रदीप कुरुलकर की बात जिस महिला से होती थी उसे प्रभावित करने के लिए वे अपने काम के बारे में डींगे मारा करते थे। जब उस महिला ने उनसे पूछा कि क्या Agni 6 के लॉन्चर का परीक्षण सफल रहा, तो उन्होंने डींगे मारते हुए कहा कि इसे तो सफल होना ही था, क्योंकि लॉन्चर को मैंने ही डिजाइन किया है बेबी। उन्होंने इस पाकिस्तानी महिला एजेंट को इम्प्रेस करने के चक्कर में डीआरडीओ के द्वारा बनाए जा रहे unmanned combat aerial vehicle, Bharat quadcopter और तपस UAV की जानकारी साझा कर दी। जब उस महिला ने उनसे meteor missile के बारे में पूछा तो उन्होंने कहा कि मीटियोर तो कुछ नहीं है, हमारा Astra missile meteor missile से काफी ज्यादा एक्यूरेट है। उन्होंने इस बातचीत में ब्रह्मोस, राफाल और Akash surface to air missile के बारे में भी बहुत सारी डिटेल्स शेयर कर दिए। यही नहीं, जब उस महिला ने उनसे पूछा कि मैंने सुना है कि Agni 6 पर भी काम चल रहा है, उसका परीक्षण कब करना है, जिस पर उन्होंने कथित तौर पर जवाब दिया कि करेंगे, थोड़ा धीरज रखो। इस चार्जशीट में यह भी बताया गया कि पाकिस्तानी महिला एजेंट ने प्रदीप कुरुलकर का भरोसा जीतने के लिए अपना ईमेल आईडी बताकर ये तीन ईमेल आईडी और इनके पासवर्ड को इनके साथ साझा किया था, जिसके बाद प्रदीप कुरुलकर के मोबाइल में दो ऐप्स भी इंस्टॉल करवाए, जो कि एक प्रकार का मैलवेयर था, जिससे कि इनके मोबाइल का सारा डेटा उस पाकिस्तानी महिला एजेंट के पास चला गया। इस चार्जशीट में एटीएस ने यह भी कहा कि धीरे धीरे बातचीत करते करते कुछ ही दिनों में प्रदीप कुरुलकर उस पाकिस्तानी महिला एजेंट से इतने आकर्षित हो गए थे कि वह अपने रोजमर्रा के जीवन की छोटी छोटी बातें उसके साथ साझा करने लगे थे। इन्हीं बातचीत में उन्होंने उसे बताया कि कैसे पिछले साल अगस्त में एक तेंदुआ भटक कर डीआरडीओ के परिसर में घुस आया था। यही नहीं बल्कि उन्होंने इस महिला को कुछ ऐसी बातें भी बताई जो भारत के लिए बहुत बड़ी परेशानी पैदा कर सकता है। दरअसल उन्होंने भारतीय सेना के लिए काम करने वाले उन प्राइवेट कंपनीज के सीईओ के नाम और उनके कुछ जरूरी डिटेल्स भी उस महिला के साथ शेयर किए, जो भारतीय सेना के लिए Robotic इक्विपमेंट के निर्माण में शामिल है। यह जानते हुए कि कोई दुश्मन देश इस तरह की जानकारी भारतीय सेना के बारे में मान सकता है।
इस चार्जशीट में यह भी खुलासा किया गया कि जो मोबाइल नंबर इन तीन ईमेल आईडी के साथ लिंक्ड है उसे पाकिस्तानी बेस्ड नायटेल कंपनी ने इशू किया है और इन ईमेल आईडी को एक्सेस करने के लिए जिस इंटरनेट कनेक्शन का यूज किया जा रहा था उसका IP address Islamabad based Pakistan telecommunication limited का है। एटीएस ने यह भी बताया कि यह पूरी बातचीत सितंबर 2022 से फरवरी 2023 के बीच हुआ था, जब डीआरडीओ को प्रदीप कुरुलकर के गतिविधियों पर कुछ संदेह हुआ तो डीआरडीओ ने मार्च में महाराष्ट्र एटीएस को इसके बारे में जानकारी दी। अभी प्रदीप कुरुलकर को पुणे में स्थित येरवाड़ा जेल में रखा गया है। इस चार्जशीट में कुछ सेंसिटिव इंफॉर्मेशन भी है जिन्हें कोर्ट में एक सील्ड एनवेलप में पेश किया गया है। देखिए, यहां पर बात सिर्फ यह नहीं है कि भारत के कुछ मिसाइलों के जरूरी डिटेल्स पाकिस्तान के हाथ लग गया है, बल्कि पाकिस्तान इन डिटेल्स को चीन के साथ भी साझा करेगा, जो कि भारत के लिए बहुत बड़ी परेशानी की बात है। और तो जिन कंपनियों के सीईओ के डिटेल्स पाकिस्तानी एजेंसी को लीक किए गए वो Indian Army के लिए Robotic इक्विपमेंट जैसी चीजों के डेवलप पर काम कर रहे हैं, जो कि Indian Army के लिए बहुत बड़ी परेशानी खड़ी कर सकता है। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर आपको इस पर कुछ कहना हो तो कमेंट करें और वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें। जय हिंद।